So now Adani Wilmar limited, अब देखिए तीन सौ अठहत्तर रुपए का प्राइस है और चार परसेंट की गिरावट के आसपास बंद हुआ। और यहाँ पर ये सवाल है कि पूरे Adani group के अंदर ये एक कंपनी ऐसी है जो कि रिकवर पूरी तरीके से नहीं हुई, बाकी सभी स्टॉक्स जो है वो हायर साइड चले गए, बट ये अपने निचले लेवल से कुछ खास रिकवर नहीं हुई है। इसके पीछे का रीजन और Adani group जो है वो एग्जिट क्यों कर रहा है इस कंपनी से, उसके बाद इस कंपनी का क्या होगा, क्या ये एक बेस्ट पिक रहेगी Adani group के अंदर अगर हम देखें सारे स्टॉक्स के अंदर। तो अभी अगर आप देखेंगे तो इस साल का जो लो है वो ऑलमोस्ट 289 या 80 के समथिंग जो है वो बनता है और वहां से ये रिकवर हुई, लेकिन वैसी रिकवरी यहां पर देखने को नहीं मिली है जो कि Adani group के बाकी स्टॉक्स में देखने को मिली है, यानी कि डबल हो गए हैं। जैसे कि हम बात करें अडानी ग्रीन एनर्जी की, ऑलमोस्ट यहां पर जो है सत्तर परसेंट का एक जंप हमें देखने को मिला है सिर्फ दो तीन दिनों में ही। अडानी टोटल गैस जो कि डबल हो गया है ऑलमोस्ट अपने निचले लेवल से और उससे भी ऊपर यहां पर पहुंच गया, लेकिन Adani wilmar के अंदर हमें देखने को नहीं मिल रहा है। इसीलिए यहां पर कहीं ना कहीं इंटरेस्ट भी बना हुआ है कि इस कंपनी के अंदर क्या होगा। अडानी पावर देख लीजिए ऑल टाइम हाई और उसके ऊपर भी निकल चुका है। सो that यहां पर रिकवरी पॉसिबल है क्या, क्या फंडामेंटली ये रिकवर हो पाएगा? फंडामेंटल कुछ और बिगड़े हुए। ये एक Adani group की एक ऐसी कंपनी है जो कि एक लॉस मेकिंग कंपनी बन चुकी है इस वक्त। तो अभी एक दिसंबर दो हज़ार तेईस की खबर है, यहाँ पर Adani group जो है वो डिसीजन लेगा और यहाँ पर डाइवेस्ट करेगा स्टेक या फिर यहाँ पर कंप्लीट एग्जिट कर देगा Adani wilmar का जो जॉइंट वेंचर है तीन महीने के अंदर अंदर, यानी कि आपको देखने को मिल जाएगा फरवरी एंड तक आपको देखने को मिलेगा। या तो Adani group यहां पर कंप्लीट एग्जिट कर जाएगा और एग्जिट करेंगे तो फिर एक नया कोई यहां पर जो है आता हुआ दिखेगा इस जॉइंट वेंचर में। तो अभी अपने को ये देखने को मिलने वाला है तीन महीने के अंदर अंदर, फरवरी का टाइम बहुत ज्यादा दूर नहीं है, तो अभी आपको जल्द से जल्द देखने को मिले। और ये खबर दी है कंपनी के सीएफओ ने। और यहाँ पर अगर आप देखेंगे तो कंपनी का जो बिजनेस है वो एफएमसीजी से है और एफएमसीजी के अंदर जो एक ब्रांड वैल्यू है फॉर्च्यून की, अगर आप बात करें फॉर्च्यून ब्रांड इनके ही है, सिर्फ और सिर्फ एडाइबल ऑयल ही नहीं आते बल्कि फॉर्च्यून के और बहुत सारे जो चीज़ें वो यहाँ पर आपको देखने को मिल जाती है। और इसकी वजह से अगर आप देखें तो थोड़ा सा इंटरेस्ट आपका इस तरफ होना चाहिए। ज़रा बिजनेस को देखिए, अभी जो हालात चल रहे हैं उसको नहीं, जरा बिजनेस को देखिए। एफएमसीजी के अंदर ये एक स्टॉक है कैसा, कहीं ना कहीं यहाँ पर एक बात बन सकती है। तो एडाइबल ऑयल्स में सबसे बड़ा जो स्टॉक्स है वो कौन-कौन से हैं वो हम अभी देखेंगे, लेकिन अभी जो आपके फाइनेंशियल इंडिकेटर्स है जरा वो देखते हैं। ईपीएस जो है वो वन का दिखा रहा है जो कि यहाँ पर बहुत ज़्यादा नहीं है, ये आप ध्यान रखिएगा। इसके साथ साथ पी रेशो 377.26, सबसे महंगी कंपनी यहाँ पर जो है आप कह सकते हैं सबसे महंगा स्टॉक है मार्केट के अंदर अगर आप एफएमसीजी के अंदर आप देखेंगे, जो कि अपने को यहाँ पर देखने को मिलता है। 88.30 का यहाँ पर पी इंडस्ट्री पी चल रहा है, जो कि यहाँ पर अगर आप देखें तो काफ़ी हायर साइड आपके stock का पी रेशियो वर्क कर रहा है। और यहीं से हमें एक क्लू निकालना है कि अपने को करना क्या है Adani wilmar के अंदर, क्योंकि ये stock ना तो ज़्यादा चला है बट एफएमसीजी का एक अच्छा खासा पिक साबित हो सकता है जो कि हमारे हाथ से नहीं निकलना चाहिए। ये एक पॉइंट ऑफ व्यू होना चाहिए, इसीलिए स्टडी करना बहुत इंपॉर्टेंट है। 61.26 की बुक वैल्यू है, अपने बुक वैल्यू से 6.17 टाइम ऊपर वर्क कर रहा है। बाकी अडानी stock अगर देखेंगे तो 20 से 30 गुना ऊपर वर्क कर रहे हैं। तो अभी सबसे पहली बात ये नोट कर लीजिएगा कि अभी कंप्लीट एग्जिट नहीं हुआ है इस, इस कंपनी से अडानी का। और दूसरी बात यहाँ पर डाइवेस्ट स्टेक कर सकते हैं, ठीक है। तो अभी ये पक्का यहाँ पर हुआ नहीं है कि पूरी तरीके से कंप्लीट एग्जिट करना है या फिर कुछ स्टेक को डाइवेस्ट कर देना है, ये बात यहाँ पर है। तो अभी क्लाउड्स जो है ना, डार्क क्लाउड, वो अभी छाए हुए हैं इस कंपनी के ऊपर और इसी वजह से stock कोई रनअप नहीं दिया है, इस बात को आप नोट करिए। तो अभी कंपनी का जो मार्केट कैप है वो अगर आप देखेंगे तो 49,088.86 करोड़ है करंट भाव के हिसाब से। और यहाँ पर सबसे बड़ा जो मार्केट कैप है वो उसका है यानी कि पतंजलि फूड्स लिमिटेड, 58,000 करोड़ का मार्केट कैप अचीव कर चुकी है ये company. Multi bagger stock Patanjali foods limited 58,000 crore का मार्केट कैप है। और अगर प्रॉफिटेबिलिटी देखेंगे तो Adani wilmar से कम है, लेकिन एक्चुअल में अगर आप देखेंगे Adani wilmar के अंदर प्रॉब्लम क्या बन चुकी है वो अगर हम देखेंगे तो यहाँ पर आपका यहाँ पर जो है क्लियर हो गया होगा। सबसे बड़ी कंपनी आपको ये देखने को मिल रही है, यानी कि दो ही सबसे बड़ी कंपनी है इस सेक्टर के अंदर, पतंजलि फूड्स और Adani wilmar. और अगर कर्ज की हम बात करें तो कर्ज कितना है इस कंपनी के ऊपर, तीन हजार छह सौ बयालीस पॉइंट तिरानवे करोड़, 3642 करोड़ का कर्ज है। तो ऐसा नहीं है कि कोई पचास हजार करोड़ का कर्ज है या दस हजार करोड़ का कर्ज है, ऐसा कुछ हमें इस कंपनी के साथ देखने को नहीं मिल रहा है। ये एक अच्छी बात है, ये पहला पॉइंट है जो कि हमें पॉजिटिव देखने को मिला। बहुत बड़ा कर्ज नहीं है कि भैया कर्ज के दायरे में फंसे हुए हैं या कर्ज इनको ले डूबेगा, ऐसी कोई बात यहाँ पर दिखती नहीं। 3642 करोड़ का कर्ज है, ऑलमोस्ट जो नेट सेल्स है वो पचास हजार करोड़ के ऊपर है पूरे साल की अगर आप देखेंगे। बट जो एक प्रॉब्लम है वो आती है प्रॉफिट से। प्रॉफिटेबिलिटी यहाँ पर जो है वो इतनी लो है, इतनी लो है कि कंपनी के कुछ क्वार्टर अभी जो पिछले देखेंगे वो लॉस मेकिंग क्वार्टर हो चुके हैं। तो सिर्फ यही नहीं, अडानी की बाकी कंपनियां जो है वो हर क्वार्टर में ग्रोथ दिखा रही है। हर क्वार्टर में अगर ग्रोथ देखेंगे तो आपको देखने को मिलेगा, प्रॉफिटेबिलिटी उतनी नहीं देखने को मिलेगी, लेकिन जो नेट सेल्स है वो लगातार इंक्रीज हो रहा होगा। इस कंपनी के साथ उल्टा है, 2022 से दिसंबर का जो क्वार्टर है उसमें अगर आप देखेंगे तो 15,438 करोड़ की नेट सेल है और उसके बाद लगातार एक डाउन ट्रेंड पकड़े हुए है। और अभी का जो लेटेस्ट Q2 है उसमें बारह हज़ार दो सौ छाछठ करोड़ रुपए की यहाँ पर जो है अड़सठ करोड़ की, बारह हज़ार दो सौ अड़सठ करोड़ की नेट सेल्स है। तो लगातार हर क्वार्टर में ये जो नेट सेल्स है वो डाउन गई है। सो दैट ये है। और जो दो क्वार्टर हैं क्यू वन और क्यू टू, एक लॉस मेकिंग क्वार्टर है, हंड्रेड प्लस करोड़ का लॉस है। सो दैट यहाँ पर आपका अर्निंग पर शेयर कुछ खास इंक्रीज होगा ही नहीं और इसी वजह से आपको जो पी रेशियो वो इतना हाई देखने को मिल रहा है। लेकिन अगर यहाँ पर प्रॉफिटेबिलिटी इंक्रीज होती है आगे चलकर, सो दैट यहाँ पर आपका अर्निंग पर शेयर इंक्रीज होगा और उसके बाद आपको यहाँ पर जो है वैल्यूएशन कंफर्ट इस कंपनी के अंदर देखने को मिलने लगेगा। लेकिन वो किस क्वार्टर से शुरुआत होगी ये अपने को देखना है। और खास इंटरेस्ट यहाँ पर किसी का है ही नहीं एक्चुअल में। अगर आप शेयर होल्डिंग पैटर्न उठा, उठाकर देखेंगे तो Q2 में अगर आप देखेंगे share holding pattern F I S exit कर चुके हैं। पॉइंट सिक्सटी थ्री परसेंट की ही यहाँ पर जो है स्टेक अगर आप देखें होल्डिंग जो कि एफ I S की यहाँ पर देखने को मिलती है। प्रमोटर होल्डिंग तो लगातार बराबर ही है, बट यहाँ पर डी I S का कोई इंटरेस्ट नहीं। म्यूचुअल फंड बिल्कुल लो वैल्यू रखते हैं इस कंपनी के अंदर। इसके साथ साथ जो रिटेल निवेशक हैं उनकी यहाँ पर भले ही यहाँ पर बढ़ी है, 10.85% से बढ़कर 11.36% होल्डिंग इस कंपनी के अंदर जा चुकी है। तो इतना हमें देखने को मिलता है। तो एफ I S और डी I S का कोई भी इंटरेस्ट इस कंपनी के ऊपर नजर नहीं आ रहा है इस हिसाब से अगर आप देखेंगे तो। तो अगर हम एक कैलकुलेट करें कि इसका रियल भाव कितना होना चाहिए, इंडस्ट्री पी अगर आप देखेंगे तो उस हिसाब से आपका जो पतंजलि फूड्स है वो कर रहा है 66 के पी मल्टीपल वो वर्क छाछठ के, और ये कर रहे हैं 377.26 के। अर्निंग पर शेयर आपका वन है और अगर हम यहाँ पर कंप्लीटली यहाँ पर कर दें तो 77 हम मान लेते हैं कि अगर ये 70 के पी पर अगर हम जोड़कर चलें तो हमें 300 का जो पी मल्टीपल है वो बहुत एक्स्ट्रा हमें देखने को मिल रहा है। यानी कि इस कंपनी के अंदर अगर आप देखेंगे तीन सौ, तीन सौ रुपये, यानी कि जो कुल वैल्यू है रियल में अगर आप देखें तो अभी इस कंपनी की दिखाई देती है कुछ रियल प्राइस यहाँ पर होना चाहिए था सत्तर रुपये पर शेयर का भाव, क्योंकि ये 300 का जो पी मल्टीपल है वो काफ़ी ज़्यादा देखने को मिल रहा है एक्स्ट्रा। हम 77 का पी रेशियो अगर ले लें तो इस हिसाब से अगर आप देखेंगे तो आपको 77 से 80 रुपीज़ का भाव देखने को मिलता। अब अगर ये अडानी का नाम इधर ना लगा होता तो शायद यहाँ पर प्रॉब्लम्स गहरा जाती, शायद ये स्टॉक रिकवर नहीं कर पाता, शायद ये स्टॉक गिर सकता था, शायद ये स्टॉक गिरता ही रहता और सौ डेढ़ सौ रुपये के आसपास भी पहुंच जाता, कोई बड़ी बात नहीं थी। तो ये इतना यहाँ पर यूज हमें देखने को मिल रहा है। अब ये कैसे लेंगे पता नहीं है, इस बात का बिल्कुल भी अंदाजा नहीं है। ब्रांड वैल्यू है तो उसका कहीं ना कहीं आपको प्रीमियम भी देखने को मिलेगा, इसलिए कहीं ना कहीं आपको प्राइस भी ऊपर देखने को मिला, लेकिन ओवर प्राइस तो है।
ओवर प्राइस तो है और ऑलमोस्ट 200 से 250 के अराउंड जो प्राइस है वो कहीं ना कहीं इसका बेहतरीन प्राइस होना चाहिए। जो आईपीओ प्राइस है उधर के आसपास ये अगर मिल जाए ये स्टॉक तो इसमें कोई भी शक की बात नहीं है कि ये आगे के लिए कहीं ना कहीं एक बेस्ट पिक साबित होना चाहिए, क्योंकि फॉर्च्यून का एक जो ब्रांड वैल्यू है वो मार्केट के अंदर बनी रहेगी। फॉर्च्यून का ब्रांड जो है, जो ब्रांड वैल्यू है वो ख़त्म नहीं कर सकते हैं आसानी से, ये बात ध्यान रखिए। जैसे टाटा सॉल्ट है वैसे ही यहाँ पर रिफाइंड में अगर आप देखेंगे तो फॉर्च्यून को ही पूछा जाता है। ये एक यहाँ पर जो है ना नोट करने वाली बात है। तो ब्रांड वैल्यू भी रखती है, तो मुझे नहीं लगता कि ये सत्तर रुपये का जो बेसिक प्राइस निकल रहा है वो एक ठीक है। कहीं ना कहीं इसकी जो रियल वैल्यू है वो 200 से 250 के आसपास होना चाहिए। बस ये है कि यहाँ पर जो है अडानी के जो नाम यहाँ पर लगा हुआ है, इसी वजह से इस स्टॉक के अंदर बूम देखने को मिल गई, अदरवाइज ये बूम हमें देखने को नहीं मिलती। कहीं ना कहीं यहाँ से ये समझ में आता है। तो अभी एक लौती कंपनी है जो कि लॉस मेकिंग कंपनी बन गई है, यहाँ पर Adani group के अंदर पहली कंपनी है और कहीं ना कहीं Adani group में जो इंटरेस्ट की कमी है इस कंपनी को लेकर वो भी कहीं ना कहीं रुख दिख रहा है। कंप्लीट एग्जिट का मतलब है, सिंपल सी बात है, अलग हट जाना कंपनी से, तो कुछ ना कुछ तो सोचा ही होगा और आगे की दिशा कैसी रहेगी इसके ऊपर सवाल है। कहीं ना कहीं इसीलिए बेस्ट परफॉर्म नहीं कर पा रहा है ये स्टॉक। आगे की राह कैसी होगी कहना मुश्किल है, बट अगर आपको ये 200 से 250 के भाव पर अगर ये मिल जाए तो फिर कहीं ना कहीं आप उस वक्त ट्राई करिएगा, कहीं ना कहीं ये बेस्ट पिक कहीं ना साबित हो सकती है एफएमसीजी के अंदर। वैल्यूएशन भी कहीं ना कहीं एडजस्ट हो जाएंगे उस वक्त। यहाँ पर बस इंतज़ार ये करना है कि प्रॉफिट इंक्रीज कैसे होगा, कंपनी के आगे का जो प्लान है वो क्या होगा, कहीं ना कहीं इसके ऊपर कोई ना कोई कमेंट जरूर आएगी, तो इसका वेट करना है। अगर हम फंडामेंटल व्यू देखें, टेक्निकल व्यू क्या है, टेक्निकल व्यू ये है कि भैया यहाँ पर जो आपका चार सौ बीस रुपये है उसके ऊपर निकलना ज़रूरी है, जो कि हमने बहुत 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 पहले ही बात करी थी कि रेजिस्टेंस और सपोर्ट की बात कहाँ है, तो बिल्कुल कंप्लीटली हम एक सही डायरेक्शन में गए थे उस वक्त। Adani wilmar को हमने बहुत ज़्यादा कवर नहीं किया है। Adani wilmar में अगर आप देखें तो ये 420 का निकलना लेवल बहुत इंपॉर्टेंट है। फिर उसके बाद 489 की तरफ कहीं ना कहीं रुख लेगा और 489 से एबव अगर निकलेगा तो ये हाईएस्ट लेवल है, ये हाईएस्ट लेवल है इस स्टॉक का, और ये है कुछ 550 560 का, तो उधर की तरफ कहीं ना कहीं रुख कर जाएगा 489 अगर निकलेगा। लेकिन इतना हाई जाने का कोई रीज़न होना चाहिए जो कि वैलिड रीज़न नहीं मिल रहे। सो that अगर किसी को फंडामेंटल लवर है ना तो उसका वेट करिए, अगर आपको ये राइट प्राइस मिल जाए तो आप इधर की तरफ देखिएगा, लेकिन उस वक्त भी स्टडी करना बहुत ज़रूरी है। इस वक्त टेक्निकल व्यू यही मिल रहा है कि भाई साहब यहाँ पर 489 का लेवल निकले, सॉरी 420 का लेवल निकले, 377 का प्राइस है, अगर 420 का लेवल निकलेगा तो कहीं ना कहीं 490 की पॉसिबिलिटी यहाँ पर ज़्यादा बनेगी। सो उम्मीद है आप इस बात को समझे होंगे कि क्या चल रहा है Adani wilmar के अंदर, और तीन महीने के अंदर अंदर ये सारी बातें क्लियर हो जाएगी। तीन महीने में ये प्राइस कहाँ पर होगा ये एक बहुत सोचने वाली बात है। ब्रांड वैल्यू भी ध्यान रखिए, ब्रांड वैल्यू भी एक अलग ही छाप रखती है। तो ब्रांड वैल्यू किसी ने मिटाई नहीं है, तो वो सत्तर रुपए जो फंडामेंटल दिख रहा है वो पॉसिबल नहीं है। ब्रांड वैल्यू भी उसमें जोड़ो जोड़ेंगे तो यहाँ पर कहीं ना कहीं 200 से 250 रुपए एक रियल प्राइस निकलता है, जहाँ पर रिटेल इन्वेस्टर के लिए फेवरेबल कहीं ना कहीं ये स्टॉक हो जाएगा। तो इस बात को ध्यान रखिएगा। तो आपका क्या कहना है इसके ऊपर कमेंट सेक्शन में और अब वीडियो देखने के लिए बहुत धन्यवाद दोस्तों।